अगर आप BPSC 67वीं की प्रिपरेशन कर रहे हैं और आपको बेसिक strategy चाहिए कि हम कैसे स्टार्ट करें और ये आने वाले एग्ज़ाम जो कि नवंबर में होगा उसमें हम कैसे prelims को क्रॉस करें, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा, क्योंकि मैं आपको ऐसी strategy बताऊंगा जिसके बाद आप इस एग्ज़ाम को आराम से ईज़िली क्रैक कर सकते हो। स्पेसिफिकली आप prelims exam, मैं मात्र चार बुक आपको रिकमेंड करूंगा। अगर आप इसको अच्छे से पढ़ लेते हो मल्टीपल टाइम और इसके साथ मॉक टेस्ट दे देते हो तो आपका ये prelims कहीं भी रुकने वाला नहीं है। तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहें, मैं आपको अच्छी strategy बताने जा रहा हूँ। तो BPSC exam जो है वो मेनली prelims exam दो होते हैं, उसमें एक सी सेट का पेपर होता है और एक नॉर्मल जीएस का। तो उसमें 120 क्वेश्चन जो होते हैं स्टैटिक पार्ट्स होता है और 30 से 35 क्वेश्चन आपके करेंट होते हैं। तो इसको मैं दो पार्ट में बांटता हूँ, जो हिस्ट्री, साइंस और बिहार स्पेशल करंट अफेयर, ये चार पार्ट जो कि मेजर प्रायोरिटी है हमारे, और पॉलिटी, ज्योग्राफी, इकोनॉमी और मिसलेनियस, ये सब्जेक्ट हमारे लिस्ट प्रायोरिटी हैं। हिस्ट्री, साइंस, बिहार स्पेशल और करंट अफेयर आपको एग्ज़ाम में आराम से कट ऑफ क्लियर करवा सकते हैं। जैसे मॉडर्न हिस्ट्री, इससे अराउंड 15 से 20 क्वेश्चन, मतलब हिस्ट्री पार्ट से 30 से 35 क्वेश्चन अराउंड आते हैं, और साइंस एंड टेक से अराउंड 15 क्वेश्चन, 15 से 20 क्वेश्चन, बिहार स्पेशल से 20 से 25 क्वेश्चन और करंट अफेयर से 30 से 35 क्वेश्चन आते हैं। ये अराउंड आपके 100 प्लस क्वेश्चन हो जाते हैं और कट ऑफ भी अराउंड इसके जाता है। अगर आप ये कवर कर लेते हो सिलेबस में सबसे पहले मोस्ट प्रायोरिटी में, तो आपका ईजिली से एग्ज़ाम क्रैक हो सकता है। अब मैं आपको इसका बुक रिकमेंड करता हूँ, उस बुक के अलावा आप कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं है। तो हिस्ट्री फर्स्ट, तो हिस्ट्री के लिए आप मॉडर्न हिस्ट्री में स्पेक्ट्रम का बुक पढ़ सकते हो, ये बहुत ही अच्छी बुक है। अगर आपके पास टाइम की कमी है तो बस स्पेक्ट्रम पढ़ना, या फिर टाइम है आपके पास तो आप एनसीईआरटी भी पढ़ सकते हो सिक्स टू ट्वेल्व। और एंशिएंट मिडिवल के लिए जो ओल्ड एनसीईआरटी की बुक आती है, एनसीईआरटी इलेवेंथ और ट्वेल्थ, सतीश चंद्रा और आर एस शर्मा, ये बहुत ही हेल्पफुल होगा। तो बहुत लोग क्वेश्चन करते हैं कि हम नोट्स कब बनाना स्टार्ट करें। तो जैसे आपने हिस्ट्री पढ़ लिया, अब हिस्ट्री पढ़ने के बाद जैसे स्पेक्ट्रम पढ़ लिया, अब आपको उसका तुरंत घटना चक्र एक बुक आती है हिस्ट्री की, उससे आप अच्छे से सारे उसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के एमसीक्यूज लगा दोगे। घटना चक्र का फीचर ये है कि इसमें सारे State PCS और UPSC exam में पूछे गए प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन होते हैं। अगर आप टॉप किसी टॉपिक को कंप्लीट कर देते हो, मान लो 8057 रिवॉल्ट आपने पढ़ लिया, उसके बाद आप सीधे इस टॉपिक पे जाओ घटना चक्र के बुक में और उसमें पीछे प्रीवियस ईयर के जितने भी क्वेश्चन हैं वो लगा डालो। तो मतलब आपको फर्स्ट रीड करना है और उसके बाद एमसीक्यू सॉल्व करना है। सेकेंड टाइम जब दोबारा आप आओ पढ़ने, तब उस समय आपको पता है कि क्या पार्ट इंपॉर्टेंट है, तो उस समय आप उस पार्ट्स को हाईलाइट कर दो। और थर्ड रीडिंग में आप अपना क्रिस्प नोट्स बना सकते हो जो कि पॉइंट वाइज होगा, नॉट सब्जेक्टिव। तो ऐसे आपको नोट्स बनाने थर्ड रीडिंग के बाद या थर्ड रीडिंग में। तो हिस्ट्री के लिए मैंने आपको बुक बता दिया स्पेक्ट्रम, एंशिएंट और मिडिवल के लिए सतीश चंद्र और आर एस शर्मा। अब आते हैं हम सेकेंड सब्जेक्ट साइंस। साइंस के लिए बेस्ट बुक है लूसेंट जीके का, जो प्री पीछे के पन्नों में 40 से 50 पेज के अराउंड आता है साइंस सेक्शन, उसको आप अच्छे से गो थ्रू कर जाना, उससे बाहर क्वेश्चन नहीं आएंगे। और उसके अलावा आपके पास टाइम है तो घटना चक्र का जो साइंस का आता है बुक, उसको आप अच्छे से कवर कर लेना, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इससे करीबन तीस, पच्चीस से तीस क्वेश्चन आते हैं और ये आप इजीली इसको ग्रैब कर सकते हो। अगर आपके पास और टाइम बचता है तो एनसीईआरटी पढ़ना, नहीं तो मैं रिकमेंड नहीं करूँगा। आप नॉर्मल लूसेंट जीके बुक पढ़ के ही इस एग्ज़ाम को अच्छे से, साइंस सेक्शन तो आपका नहीं छूटने वाला। अब आते हैं बिहार स्पेशल पे। बिहार स्पेशल के लिए इंग्लिश मीडियम वालों के लिए जो क्राउन पब्लिकेशन की बुक आती है और केबीसी नैनो का बिहार समग्र, ये दोनों बुक आपके लिए बहुत सही बुक है। और इसका ऑब्जेक्टिव लगाने के लिए इम्तियाज़ अहमद की बुक आती है, उसकी बुक आप ऑब्जेक्टिव लगा सकते हो। इसके अलावा हिंदी मीडियम वालों के लिए जो इम्तियाज़ अहमद की जो बिहार एक परिचय करके बुक आती है, उसको आप अच्छे से कर लेना, उसके साथ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन लगा लेना। तो बिहार स्पेशल सेक्शन हो गया। अब आते हैं हम करेंट अफेयर। करेंट अफेयर आप आंख मूंद कर स्पीडी की जो वार्षिकांक बुक आती है, पूरे साल भर का होता है, आप अपने मार्केट में जाना, वहाँ पे सत्तर से पचहत्तर रुपये का ये बुक मिलेगा स्पीडी की। पूरे साल भर का जो भी करेंट अफेयर होता उसमें आप अच्छे से पढ़ लेना। इसके अलावा आपके पास टाइम बचे तो विज़न आईएएस का जो मंथली कंपाइलेशन आता है, या आपके पास वो भी टाइम नहीं है तो एक पी टी थ्री सिक्सटी फाइव करके पूरे साल भर का आता है, उसको आप अच्छे से पढ़ लेना, वो आपका करंट अफेयर कहीं जाने वाला नहीं है। इसमें आपका तीस से पैंतीस क्वेश्चन आते हैं। तो ये चारों सेक्शन आपके अराउंड 110 प्लस क्वेश्चन हो जाता है। और पिछले साल का कट ऑफ भी 108 गया था। तो आप ये चार सेक्शन पढ़कर और ये चार पांच बुक पढ़कर आप आराम से ये BPSC का prelims निकाल सकते हो। इसके अलावा मैंने बताया मॉक पेपर ज़रूरी है देना।
आप एमसीक्यू से स्टार्ट करना, फिर उसके बाद लास्ट में मॉक किसी भी साइट वगैरह से डाउनलोड करके दे देना, जिससे आपका अच्छे से इस एग्ज़ाम के लिए जो आपको डर बैठा है वो हट जाए। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ही अटेम्प्ट कर लेना, बुक आती है उसकी आप ले लेना, केबीसी नैनो की, वो आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के सारे क्वेश्चन बैठ के इन टाइम बाउंड 150 क्वेश्चन करना, उसके बाद आपका हैबिट बन जाएगा और ये एग्ज़ाम अच्छे से आप ईजिली विथ कॉन्फिडेंस आप क्रैक कर लोगे। अब बाकी के सेक्शन पे भी आ जाते हैं। अगर आपके पास टाइम बचता है तो मैथ्स, हाँ मैथ्स में आपके जो टेन क्वेश्चन आते हैं वो आप अगर प्रैक्टिस करते हो, जैसे उसमें टाइम एंड डिस्टेंस, ट्रेन्स, ऐसे नॉर्मल टेन लेवल के क्वेश्चन आते हैं, अगर आप प्रैक्टिस करते हो तो ये दस के दसों सवाल आ जाते हैं, मतलब वन हंड्रेड ट्वेंटी प्लस क्वेश्चन आपके तो ये रखे हुए हैं। अगर आप अच्छे से प्रिपेयर करते हो तो ये आपका निकल सकता है, कट ऑफ ईजिली क्रैक हो सकता है। उसके अलावा जो पॉलिटी, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स है उसके लिए आप लूसेंट की बुक इनफ है, आप उसको मल्टीपल रिवीजन कर सकते हो उसी को, और उसके अलावा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन घटना चक्र से लगा सकते हो, क्योंकि उसमें प्रीवियस ईयर में पूछे गए हर State PCS और यूपीएससी के क्वेश्चन होते हैं जो कि मोर देन इनफ होता है। तो ये मैंने आपको पूरा strategy बता दिया कि आप BPSC 67 के लिए क्या-क्या चीज़ें कहाँ से पढ़ सकते हो। इसके अलावा आपको और कुछ पढ़ने की ज़रूरत नहीं है और आने वाले तीन महीने बाद आप खुद कॉन्फिडेंट फील करोगे और आप ये prelims exam अच्छे से क्रैक कर लोगे। तो इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको कोई और भी डाउट है रिगार्डिंग यूपीएससी BPSC के एग्ज़ाम, आप नीचे comment बॉक्स में मैसेज टाइप कर सकते हो, मैं आपको रिप्लाई कर दूंगा, या फिर अगर टॉपिक बड़ा हो तो सबके लिए इम्पोर्टेंट हो तो मैं उसके लिए वीडियो बना दूंगा। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो please don't forget to like and subscribe, क्योंकि मैं ऐसे कंटेंट लाता रहूँगा। तो इस वीडियो में बस इतना ही। Thank you so much guys.